आनंदमठ bakim chandra chaterji। सन्यासी आंदोलन और बंगाल अकाल की पृष्ठभूमि पर लिखी गई बकिमचंद्र चटर्जी की कालजयी कृति आनंद आनंदमठ पहली बार साल अठारह में छपी और छपते ही अपने कथानक के चलते बंगाल और कालांतर में समूचे भारतीय साहित्य व समाज पर छा गई। इस उपन्यास की क्रांतिकारी विचारधारा ने पहले मुगलों और बाद में अंग्रेज़ों के गुलाम बन चुके देश में सामाजिक और राजनीतिक चेतना को जागृत करने का काम किया। यह प्रभाव इतना व्यापक था कि इसी उपन्यास के एक गीत वंदे मातरम, आज़ादी के दीवानों का कुलगीत और देश की आज़ादी के बाद में राष्ट्रगीत का दर्जा प्राप्त हुआ। आनंद मठ के तब से अब तक न जाने कितनी भाषाओं में कितने संस्करण छप चुके हैं। क्योंकि यह उपन्यास कॉपीराइट से मुक्त हो चुका है, इसलिए लगभग हर बड़े प्रकाशक ने इसे छापा है। इस उपन्यास में साल 1770 से सत्रह तक के बंगाल का चित्र खींचा गया है। कथानक की दृष्टि से यह उपन्यास या ऐतिहासिक उपन्यास से बढ़कर है। महर्षि अरविंद घोष द्वारा राष्ट्रवाद का ऋषि करार दिए गए बंकिम चंद्र ने इसमें उस युग का सिर्फ़ फ़ोटो नहीं खींचा, बल्कि राष्ट्र विप्लव के भंवर में फंसे हुए को निकाल दिया है। और आनंद मठ के बारे में अधिक पढ़ने के लिए हमारे चैनल Success Books को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।